आप सभी को जगनाजी और मैं पत्रकार बंदुओं को मैं पत्रकार मानती नहीं, मैं तो अपने परिवार का मानती हूँ और परिवार के बीच में कोई बात करने में संगोच भी नहीं होता ये जनपद इस प्रस्नल डिस्टिक है जिसमें मैं आज क्या प्रगती हुई है उस विसे पर मैं चर्चा करने के लिए आई हूँ और किन किन बातों को अभी और करने की ज़रूरत है ये सुझा भी मैं लेने के लिए आई थी जो भारत सरकार की गयर लेने उसके अनुसार इस जिले में क्या क्या हुआ है ये बात सही है कि जब नीती आईवने सर्वे कर वाया था ये जनपद हर छेत्र में पिछड़ा हुआ था आज कहीं न कहीं काफी हद तक प्रगती पर है एक वी से मेरे संग्यान में जो आया है वो है प्रधानमंत्री आवाज का और इस जनपद में लोगों ने बताया कि जीरो है ये कहीं न कहीं प्रदेश सरकार ने जो अपना एक साइड बनाई थी उसके कारण महारा सरकार में नहीं जा पई उसके लिए भी प्रधेश सरकार का जो हिस्सा है आवाज का वो उसको मिलेगा उसको कोई रोकेगा नहीं अभी ही सारे सांसद हमारे मिले थे जाकर के ग्रामेड विकास्ट वंतरी आदनिया गिराजी से उस हमने अस्वस्त किया है यह जन्पद अन्य जन्पदों की कटागरी में आए इसके लिए यहां नीती आयोग ने जो पैरामीटर रखा था उदिशा पर काम हो रहा है कोपोसित बच्चे पहले क्या थे और आज कितनी इस तर तक पहुँचे यह जानकारी मुझे मिली है और जो अभी कमिया है उनको जरूर दूर करने का प्रयास करेंगे मैं आज के दिन अपने जन्पतनी दी थे और मेरी यहां सियजी की बहने भी आई हुई थी मुझे जानकर के खुशी है वो रही है कि जो महिला है घर के अंदर में बंद रहती थी घर से बाहन ने निकलती थी भारत सरकार की इस योजना ने उन महिलाओं को घर से अके लिए बाहर ने निकाला स्वावलंबी भी बनाया जो मात्रशक्ति पती के सामने एक एक दोदर रुपया के लिए हाथ पहलाती थी आज वो समय मार्केट मार्केटिंग कर रही है अपना बनाया हुआ माल यह बहुत बड़ी उपलब दी है और मैं तो एक कह सकती हूँ कि आज पूरे देश में आठ करोड के लगबग मात्रशक्ति काम कर रही है समू से जुड़ करके और आठ करोड मैने रखता है जो महिला महिने में तीन हजार रुपया बचा रही है खर्चे निकालने एक बाद तो बहुत बड़ी उपलब दी है जो एक एक दो दो रुपय के लिए तरस्ती थी इसी तरह अन्य विभागों का मैंने व्यू लिया है जिसमें जल सक्ती मंत्राले का है करसी का है अन्य स्वास्त का है जो भी से थे उन पर मैंने चर्चा की है और जहां अभी कमिया है उनको मैंने दिसा निर्देश भी दिया है कि कहीं भी ये जनपद अन्य जनपदों से पिछड़ा पर हमें फोकस करके काम करना है मनरेगा को भी सिचाई से करसी सिचाई से हमने जोड़ दिया है उसके तएद भी काम करना है मैं आपके बीच में और इस जिले में मेरा आने का जो अउस्सर मुझे प्राब्त हुआ है मेरे लिए सवभाग्य का विशं है कि भारत सरकार की तरफ से मुझे इस जनपत में भेजा गया है इस जनपत के लिए सरकार के बीच में जो भी जरूरत होगी मैं एक सेतू का काम करूँगी और वहां जिस भी भाग से जिस विशे की जरूरत होगी उसको मैं जरूर रखोगी